जीमेल ने अपने यूजर्स की सुविधा को ध्यान में रखते हुए बेहत खास सुविधा पेश की है इसके मदद से मेल में आने वाली अटेच्मेंट फाइल को अब फॉर्वड करने के लिए अब डाउनलोड करने की ज़रत नहीं होगी अब यूजर्स अटेच्मेंट फाइल को अन्य मेल आईडी पर फॉर्वड करने से पहले उसे डाउनलोड करना पड़ता था नए फीचर की जानकारी कंपनी ने अपने अधिकारिक ब्लॉग के जर्ये यूजर्स को दी है कंपनी ने ब्लॉग पेज पर नई सुविधा की जानकारी देते वेश पस्ट किया है कि अब यूजर्स को ईमेल के जर्ये मिलने वाले अटेच्मेंट फाइल को फॉर्वड करने के लिए डाउनलोड करने की जरूरत नहीं होगी कंपनी ने ब्लॉग में लिखा है कि हमने अपने यूजर्स से सुना है कि एमल में मिली अटेच्च फाइल को लाउनलोड करने और उसे forward करने में काफी परिश्वानी का सामना करना पड़ता है लेकिन अब ऐसा नहीं होगा और company अपने users को email में आने वाले attachment file बिना download की forward करने की सुविधा दे रही है company ने इसका एक demo वीडियो भी blog पर डाला है इसकी मदद से users feature का उपियो करने की तरीके आसानी से समझ सकेंगे हाला कि इस वीधा अभी शुरू नहीं की गई है और company जल्द ही से users के लिए roll out करेगी इस service के शुरू होते ही email में आपको three dot menu में एक नया forward edge attachment विकल्ब दिखना शुरू होगा किसी नए email को भेशते समय users को के विल attach बटन पर क्लिक करना है बता दे की हाले में Google के CEO सुंदर पिचाई ने users के लिए alerts जारी करते हुए tweet किया है उसमें जानकारी दी है कि किसी अन्य website पर login करने से उनका password छोरी होने का खत्रा है साथ ही company ने अपने users security को ध्यान में रखते हुए Google Chrome के लिए एक protection feature भी चारी किया है ये feature users को malware से प्रभावित ब्राउजर का रियल टाइम अलर्ट देगा नेक्स नाइन टेक्से शुर्थिकी रपोर्ट